हाई दोस्तों आप लोग ने money laundering के बारे पर सुना हो गया निया काले धन को सफेद कैसा करते हैं जो black money होता है जो illegal money होता है उसको किस तरीके से legal money बने आता है वो सब कुछ आपको यह series में देखने को मिलेगा और किस तरह से legal किया था वो भी आपको इस series में देखने को मिलेग तो अब हम लोग इस series के बारे बात करें लिए कि इससे पहले मैं आपको बता दू कि एक channel है जिसका नाम है रोडी सिंस उनके channel पर आप लोग विजिट कर और आपको चैनल अच्छा लगता तो उसे subscribe भी कर लेना और मैंने तुमको subscribe कर शुका अब आपकी बार यह आप लोग भी जाईए उनके channel पर विजिट कीजिए तो चलिए बात करते इस series की तो इस series में आपको तक्रीमां 10 episodes मिलते हैं हर episodes की लेन लगभख 55 minutes से लेके एक घंटे 20 minutes की है यह तो मैं दो seasons का review करने वाला था इस वीडियो में लेकिन एक ही season देखके मुझे ऐसा personally feel हो रहा है कि भाई फिराल मैं आप लोग से तरह हैं बुलूँ है आप season 1 जरूर देखता हाला कि यह सबको पसंद नहीं आएगा क्योंकि जो कहानी काफी dark है इसमें काफी nudity के scenes भी है कुछ adult scenes भी आपको देखने मिल जाएंगे लेकिन जो कहानी जो लिखी गई है बहुत ही जबर्दस और लेक के as a financial advising का business करते हैं लेकिन actual में उनका काम होता है money laundering का यह जो बड़े-बड़े जो गुंडे होते हैं जो ड्रग माफिया होते हैं यह बहुत ही बड़े-बड़े businessmen होते हैं उन लोग के जो काला धनोतन को ही सफेद करते हैं लेकिन कहानी में twist up आता है जब माटी बट को प करती लोगों यह जो सांथी होते है कि मेरे पाच मिलें डॉलल गये कि दर असल में आट मिल्यं डॉलर होते हैं लेकिन थुक कह चलाता है किर में तुम तुम मुझे नहीं मारोगे तो मैं तुम्हें आट मिलियन डॉलर तो अलगबग 500 मिलियन डॉलर कमा के दूँगा पास सालों में तो वह उसको बोलता ठीक है मैं तुम्हें इस शर्थ चौड़ोगा तुम मुझे 24 घंटे में पहले आट मिलियन डॉलर लाके दोगे तब मैं तुम्हें चोड़ दूगा और तब तुम जाके ओजाके जहां पर तुम कह रहो कि तुम फुरीज़ के कारेक्टर से और तरफ रसिंस लड़ा एक लड़की सिंसका नाव है रूति उसका काम भी इस को मुझे C अभड़ पर बहुस्ताइं लगने लगता ह। लेकिन यहाँ पर जो एक कैरेक्टर मुझे बस्में बूरा लग रहा था वह था टा व injury और आने के Marty बश्च की जो वाइफ उसका नाम होता वेंडी वेंडी स्टार्टिंग से आपको बता ऌधिका यह वो कभी अपने हजबय को धोका दे सकती हो अध्यों तो तब पार हो जाती जब वो उसका सब आठ मेलिन डॉलर जमा करता है तो वह बिना उसको प्रूरे को पैसे लेकि चंपत होने लेकि तभी कहानी में एक होड ट्विस्ट आयाता है तो वह सब कुछ जानने के लिए आप यह सीरीज ज़रू देखता है अब मैं बात कहता है इस सीरीज के काफी लोगों को यह सीरीज में वह मज़ा नहीं आएगा जो एक्शुली आना चाहिए और यह सीरीज वाक्वे में डिजर्ब करती है यह वन अप दी बैस बैस नेट्फिक्स का शो में से एक है जो आइटिंग बहुत कम ओडियंस तक पहुचा और जितने भी ओडियंस इस शो को देखेंगे उतना इस शो को पसंद करेंगे लेकिन यह शो को आप फटन एटम में नहीं देख सकते हो इंपॉसिबल है विकास ओफिस लेंट विकास यह इतना यह शो इतना चलता है कि यह एक एटम में देखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और यह शो के बा से सीजन से जो मुझे परसनली इतने कुछ अपीलिंग नहीं लग रहे थे तो मेरे इसाफ से यह शो अच्छा है कहानी में दम है बस मुझे परसनली वह जो लैंट का इश्यू था और जिस आप से वह स्लो आगे बढ़ रहते ना वह थोड़ा सा अटपटा लग रहा था मु को एकदम टॉप नौच की परफॉर्मेंस मतलब मुझे इसा लगता है कि जेसन बैटमैन और उसके जितने भी सपोर्टिंग एक्टर सब ने अपना काम कमाल का किया है और मैं वेंडी का भी बात को जिसने आप रोल प्ले के वेंडी का वह भी बहुत ही शांदर एक्टिंग देखो कि आपने अल्री देख चुके तो मुझे कमेंट करके बताना कि आपको इस शो में क्या अच्छा लगा और क्या बुरा लगा तो बस इस वीडियो में इतना है मैं मिलूँगा आपसे कल किसी नए वीडियो में और हाँ अजाज भाई आपका जो 96 मूवी का जो रिवी शेख भाई